नमस्कार, मैं हूं कुमार गजेंद्र, JANPATH on the spot में आपका स्वागत है। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया का शुक्रवार को जन्मदिन था। इस बार जन्मदिन उनका तिहाड़ जेल के अंदर है। क्या जन्मदिन मनाएगा, क्या परिवार मनाएगा, क्या दोस्त मनाएंगे, लेकिन अरविंद केजरीवाल जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं और पार्टी के संयोजक भी हैं, वो इस मामले में क्रेडिट लेने से कभी नहीं चूकते हैं। हालांकि सारी साजिशें कहां से हुई ये सब जानते हैं कि मनीष सिसोदिया को किस तरीके से फंसवाया गया, किस तरीके से जेल भिजवाया गया, किस तरीके से उनके उन्हीं के इलाके में उनको घेर कर रखा गया, उनको, उनको उनके चुनाव हारवाने की कोशिश की गई, उनके, आ, उनके रिश्तेदार के रिश्तेदार को चुनाव हरवा दिया गया पार्षद के चुनाव में। तो ये सारी चीजें, लेकिन ये सारी चीजें बिल्कुल आ, सबको पता है, लेकिन इसके बावजूद अरविंद केजरीवाल जैसा घाघ इंसान कभी नहीं छोड़ता है अपनी राजनीति करना। उन्होंने आज अपने उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को शुक्रवार को तिहाड़ जेल के अंदर बधाई दी जन्मदिन की और एक्स पोस्ट पर लिखा कि ये दोस्ती अभी, ये दोस्ती कभी नहीं टूटेगी, यानी कि साथ में लिखा ये भरोसा, ये स्नेह और ये दोस्ती कभी नहीं टूटेगी। देखिए किस तरीके की राजनीति हो रही है, किस तरीके से राजनीति की जाती है। कोई अरविंद केजरीवाल से सीखे कि मनीष सिसोदिया इतने लंबे समय से, करीब 11 महीने से तिहाड़ जेल के अंदर हैं, उनकी कोई सुध नहीं ले रहा है, किसी तरीके से उनसे कोई कांटेक्ट नहीं है। इसके बावजूद जैसे ही जन्मदिन आता है किस तरीके से उनसे सहानुभूति दिखाई जाती है, ताकि देश के लोग, ताकि पार्टी के लोग ये समझे कितनी एकजुटता दिखाई जा रही है। ये सारा मामला बहुत ही ज्यादा, आप समझिए कि इस तरीके से इसको डाइवर्ट किया जाता है पूरे मामले को। इससे अच्छा कोई नहीं जान सकता अरविंद केजरीवाल से अच्छा कि वो किसी भी मामले को किस तरीके से विक्टिमाइज करे, किस तरीके से डाइवर्ट करे। तो आज एक बार फिर से मनीष सिसोदिया के जन्मदिन पर शुक्रवार को इन्होंने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने उनको बधाई दी और उनके जन्मदिन पर बधाई देते हुए कहा कि तानाशाही के युग में उनके साहस की हम सराहना करते हैं। देखिए क्या लिखा है, तानाशाही के युग में हम उनके साहस की सराहना करते हैं। कथित आबकारी नीति घोटाले में मामले में सिसोदिया फिलहाल जेल में है। उन्हें पिछले साल फरवरी में केंद्रीय जांच ब्यूरो ने, अन्वेषण ब्यूरो ने उन्हें गिरफ्तार किया था। उन्होंने दिल्ली आम आदमी पार्टी आप सरकार में उप मुख्यमंत्री पद से जब इस्तीफा दिया तो इसके बाद वो जेल, जेल के अंदर उन्होंने इस्तीफा, तभी से जेल के अंदर बंद है। केजरीवाल ने आरोप लगाया कि भारतीय जनता पार्टी भाजपा ने फर्जी मामले में जेल में रखा है। उन्होंने एक्स पर लिखा, ये दोस्ती बहुत पुरानी है, हमारा स्नेह और भरोसा बहुत मजबूत है और जनता के लिए काम करने के, के ये जुनून भी बहुत पुराना है। साजिश रचने वाले लाख कोशिश कर ले, लेकिन ये भरोसा, ये स्नेह और ये दोस्ती कभी नहीं टूटेगी। यानी कि मनीष सिसोदिया को ये दिखाने की कोशिश की गई अरविंद केजरीवाल की तरफ से कि हम आज भी उन पर बड़ा भरोसा करते, बड़ी सारी चीजें हैं। लेकिन आखिर मनीष सिसोदिया को फंसवाया किसने था? मनीष सिसोदिया से आबकारी घोटाले की फाइलों पर साइन किसने कराए थे? मनीष सिसोदिया ने इन शराब जो साउथ की लॉबी के जो शराब माफिया थे उन्हें आ, उन्हें मनीष सिसोदिया से मिलने के लिए किसने भेजा था? किसने फोन किया था? कौन उन्हें मिलवाने ले गया था? किसने मीटिंग कराई थी? पैसा कैसे रिसीव हुआ और पैसा गोवा तक कैसे पहुंचा? ये सारी चीजें सब कुछ ऑन रिकॉर्ड है। ईडी ने सब कुछ सारी फाइलों में दर्ज किया है, सब सारे गवाहों के बयान दर्ज हैं। लेकिन इसके बावजूद अरविंद केजरीवाल ये दिखाना चाहते हैं कि वो अपने साथियों के साथ किस तरीके से दृढ़ता से खड़े हैं। अभी हाल ही में जो एक मामला हुआ गुजरात यूनिवर्सिटी का, जब जहां पर गुजरात के अंदर उनकी पेशी होनी थी, तो अरविंद केजरीवाल का वकील तो गुजरात की कोर्ट में पहुंच गया, लेकिन संजय सिंह की तरफ से कोई वकील ही नहीं गया। और जो संजय सिंह की तरफ से जो वकील पेश हुआ करते थे, उन्होंने कोर्ट को कह दिया कि हमें इस बात की जानकारी नहीं है कि संजय सिंह के साथ क्या है, संजय सिंह कहां पर है। तो इसके बाद कोर्ट ने नाराजगी जाहिर करते हुए संजय सिंह को 11 तारीख के लिए पेशी वारंट तक जारी कर दिया। ये जो बड़ा, आप समझिए कि एक आदमी ये दिखा रहा है कि मैं अपने साथियों के साथ खड़ा हूं, दूसरी तरफ वो साथियों को धक्का दे रहा है खाई के अंदर। आप ये देखिए, कहीं पर कानूनी अगर कार्रवाई होती है, अगर ये अपने साथियों के प्रति अरविंद केजरीवाल इतने सीरियस होते तो गुजरात कोर्ट में उस दिन वकील संजय सिंह की तरफ से भी खड़ा होता, लेकिन संजय सिंह की तरफ से कोई वकील खड़ा ही नहीं हुआ। इसके लिए इसके बाद वो कोर्ट ने संजय सिंह के खिलाफ पेशी वारंट तक जारी कर दिया और अब संजय सिंह गुजरात कोर्ट में भी जाएंगे। इसी तरीके से अभी अभी हाल ही में एक मामले के अंदर, मानहानि के एक मामले में उत्तर प्रदेश में भी संजय सिंह के ऊपर एक लाख रुपए का जुर्माना हुआ है। वहां पर भी वहां पर भी उन्हें मुंह की खानी पड़ी है, क्योंकि बताया जाता है कि संजय सिंह की कोर्ट के अंदर वहां पर भी पैरवी नहीं हुई, इसलिए उन पर एक लाख रुपए का जुर्माना लगा दिया गया। इसके बावजूद जब भी मौका मिलता है वो मनीष सिसोदिया या अपने साथियों को मुबारकबाद देने से नहीं चूकते हैं, क्योंकि ये किसी एक नेता के साथ नहीं है। आज आज अगर आप देखें तो सत्येंद्र जैन भी जो फंसे हुए हैं, सत्येंद्र जैन भी अपनी सेपरेट लड़ाई लड़ रहे हैं। ये सारी चीजें बहुत गंभीर हैं, लेकिन मनीष लेकिन लेकिन अरविंद केजरीवाल अपनी किसी भी बात से चूकते नहीं है। साथ ही मनीष सिसोदिया की जो सारे पोर्टफोलियो संभाल रही हैं आतिशी, उन्होंने भी आज बड़ा भावनापूर्ण लिख के लिख कर डाला है, सारी चीजें की है ताकि ऐसा ना लगे, जबकि सही मायनों में देखा जाए तो मनीष सिसोदिया की सारी सीट पे सीट हड़पने वाली आतिशी ही है। उन्होंने पूरी चाल चली है अरविंद केजरीवाल के साथ, लेकिन क्योंकि जन्मदिन पर यह दिखाना बहुत जरूरी है कि देखिए किस तरीके से हम एक दूसरे का ख्याल रखते हैं। उन्होंने कहा आज मनीष सर का जन्मदिन है, हर साल इस दिन को हम धूमधाम से मनाते थे, खूब हँसी मजाक करते थे, पर दुख है कि जिस व्यक्ति ने गरीबों के बच्चों को भी विश्व स्तरीय शिक्षा देने के सपने को पूरा किया, उन्हें झूठे मामले में 11 महीनों से जेल में रखा गया है। या देखिए देश के अंदर, दिल्ली के अंदर ऐसा दिखाने की कोशिश की जाती है इन इन ठगों के द्वारा, इन बहरूपियों के द्वारा कि जैसे इनकी पार्टी आने से पहले तक दिल्ली के अंदर स्कूल ही नहीं थे और स्कूलों में किसी तरीके की शिक्षा ही नहीं मिलती थी, जबकि पूरी पूरी दिल्ली जानती है, जितने भी जो लोग हैं सब दिल्ली के ज्यादातर सरकारी स्कूलों से ही पढ़े हुए हैं, सारे वहीं से पढ़कर पढ़ पढ़ लिख कर निकले और बड़े बड़े साइंटिस्ट बने, बड़े बड़े आईपीएस आईएएस अधिकारी बने, जुडिशरी में गए, जो दिल्ली के सरकारी स्कूलों से पढ़े थे। लेकिन सिर्फ सिर्फ 9 साल पहले आई आम आदमी पार्टी ऐसा दिखाने की कोशिश करती है जैसे कि इन्होंने राम राज्य ला दिया हो और इनके आने के बाद पूरे देश के अंदर मैजिक हो गया, पूरी दिल्ली के अंदर मैजिक हो गया। और देखिए पता नहीं कहां कहां तक कितने कितने फर्जी तरीके से बोलते हैं। आम आदमी पार्टी, हम पूरे विश्वास के साथ, पूरी जिम्मेदारी के साथ ये कहना चाहते हैं, आम आदमी पार्टी जिस तरीके से वीवीआईपी लोगों की बताती है कि बच्चों ने एडमिशन पब्लिक स्कूलों से छुड़ाकर सरकारियों में ले लिया, आम आदमी पार्टी को एक लिस्ट जारी करनी चाहिए कि देखिए इन इन जजों के बच्चों ने पब्लिक स्कूल छोड़े और इन इन सरकारी स्कूलों में गए, इन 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 डॉक्टरों के बच्चों ने छोड़े, इन इन जो साइंटिस्ट हैं उनके बच्चों ने स्कूल छोड़े और पब्लिक और सरकारी, एक लिस्ट जारी करनी चाहिए। लेकिन क्योंकि बात बात पर लिस्ट और वीडियो जारी करने वाले जो केजरीवाल एंड कंपनी है वो कभी भी ऐसे मामलों में कोई लिस्ट जारी नहीं करती है। और अगर ये आरटीआई से निकली हुई पार्टी है, लेकिन अगर इनके यहाँ किसी बात के लिए आरटीआई लगाओ तो उसका जवाब कभी नहीं आया। ऐसी दर्जनों आरटीआई हमारे पास भी थी जिनके जवाब नहीं मिले। ये बड़ी बात है, लेकिन हर बात में झूठ बोलकर किस तरीके से ये वाहवाही लूटते हैं, ये अपने आप में देखने वाली बातें हैं। तो आज शुक्रवार को जब मनीष सिसोदिया का जन्मदिन था तो इन सभी जो नकाब डाले हुए चेहरों वाले लोग हैं, इन्होंने सबने मनीष सिसोदिया को ऐसे बधाई दी जैसे मनीष सिसोदिया के कितने खासम खास हों और उनकी कितनी चिंता करते हो। हर तारीख पे जैसे कोर्ट के गेट के बाहर खड़े हुए दिखाई देते हो मनीष सिसोदिया के लिए, लेकिन कोई जाता नहीं है, कोई इनकी पैरवी नहीं करता, कोई कुछ नहीं करता। लेकिन पूरा दिखाने का ड्रामा जरूर किया जाता है। ट्विटर इसी के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, सोशल मीडिया इसी बात के लिए इस्तेमाल की जा रही है। बहुत गंभीर है, बहुत दुखद है कि अपने साथियों को किस तरीके से छोड़ दिया जाता है, अपने ही साथियों को किस तरीके से फंसवा दिया जाता है। ये बहुत बार ये सिर्फ चमत्कार आम आदमी पार्टी ही कर सकती है। अगर आपको मेरी खबर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखिएगा, इससे हमें ऊर्जा मिलती है। जय हिंद, जय भारत।